फिलहाल तस्वीरें देख रहे हो करनाल विजिलेंस दफ्तर के बाहर से। आपको बता दें कि सेक्टर 32-33 में तैनात ASI सरिता, जी हां, जिन्हें 4 लाख की रिश्वत लेते रंगे हाथों पकड़ा गया है। फिर से एक बार बता दूं, सेक्टर 32-33 में तैनात ASI सरिता, जिनके ऊपर अब जो है ये आरोप है कि वो 4 लाख की रिश्वत लेते रंगे हाथों विजिलेंस ने दबोच लिया है। अगर आपको बात बता दें कि किस तरह से ये पूरा मामला सामने आता है, तो कहीं ना कहीं शिकायतकर्ता जिनके ऊपर एक महिला द्वारा दुष्कर्म का आरोप लगाया जाता है, महिला जो बताया जा रहा है सोकड़ा की रहने वाली है, जबकि जिस व्यक्ति पर आरोप है वो जूंडला के रहने वाले और मामला थाना सेक्टर 32-33 कैसे पहुंच जाता है फिलहाल फिलहाल ये जांच का विषय है। और ऐसा कहा जा रहा है कि 10 लाख रुपए टोटल जो है मांगे गए थे, उसके बाद 8 लाख में सेटलमेंट होती है। 8 लाख में सेटलमेंट होने के बाद 4 लाख रुपए काम होने से पहले मांगे जाते हैं और 4 लाख रुपए काम होने के बाद आपको बता दूं कि जो दुष्कर्म के आरोप उन पर लगे हैं उनको हटाने की एवज में पूरे 8 लाख रुपए जो उनसे लिए जाने थे। उसके बाद जब आज जो है सेक्टर 32-33 में ही 4 लाख रुपए की रिश्वत के साथ ASI सरिता को पकड़ा गया है रंगे हाथों, रेड हैंडेड। आपको बता दें कि करनाल विजिलेंस लगातार इस तरह के मामले लेकर सामने जरूर आ रही है। अगर बात की जाए अभी पिछले समय में निसिंग के जो है एसडीओ पकड़े गए थे, जेई पकड़े गए थे, बिजली विभाग के थे। अब फिर से एक महिला महिला अधिकारी अगर बात करें एएसआई है सेक्टर 32-33 में तैनात सरिता, उनको 4 लाख रुपए की रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों फिलहाल विजिलेंस की टीम ने पकड़ लिया है। फिर से एक बार बता दूं पूरा मामला किस तरह शुरू हुआ। एक जो है आरोप था दुष्कर्म का, शिकायत कर शिकायतकर्ता पर आरोप था और वो आरोप जो है हटवाने की एवज में, क्योंकि शिकायतकर्ता का भी फिलहाल ये कहना है कि वो जो उनके ऊपर आरोप ये पूरे लगाए गए हैं वो बिल्कुल बेबुनियाद और वो उनको हटवाना जरूर चाहते थे, लेकिन उनसे इसको इनको पूरे जो है आरोप है उनको हटवाने की एवज में 8 लाख रुपए, पहले 10 लाख रुपए डिमांड थी, लेकिन 8 लाख में सेटलमेंट होती है और 4 लाख रुपए काम होने से पहले मांगे जाते हैं और 4 लाख रुपए काम होने के बाद मांगे जाते हैं। अब आपको बता दें कि किस तरह से आज जब वो पूरी पेमेंट करने सेक्टर 32-33 थाने में ही पहुंचते हैं, जी हाँ, जिन्होंने शिकायत करता है, जिन्होंने विजिलेंस को पूरी जानकारी दी, वो वहां पहुंचते हैं और वहीं पर ASI सरिता को पकड़ा जाता है रंगे हाथों 4 लाख रुपए की रिश्वत लेते हुए। यहाँ पर आपको ये बता दूं कि शिकायतकर्ता के पास ऐसा कहा जा रहा है कि एक रिकॉर्डिंग है, एक पूरी रिकॉर्डिंग मौजूद है इस बात की कि किस तरह से पैसे मांगेगा और क्या कुछ उनका कहना। अगर ये आपको बताया जाए कि उनका क्या कुछ कहना है तो आप हैरान रह जाएंगे। जी हाँ, शिकायतकर्ता के तरफ से फिलहाल ये बयान सामने आ रहे हैं और ऐसा कहना है कि जो रिकॉर्डिंग है उसमें जब उन्होंने ये कहा है कि 8 लाख रुपए अगर आपको दे देंगे तो हम किस तरह से जो है बेगुनाह साबित होंगे, हमारे ऊपर लगे आरोप कैसे हटेंगे, पूरे 8 लाख रुपए अगर आपको दे देते तो उनका कहना था कि जो बड़ी रकम जो है एक DSP को जानी है, बाकी SHO को जानी है और उसके बाद मेरे पास एक लाख रुपए ही बचेंगे। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस तरह के ये बयान है, ये किस तरह की बातें हैं। रिकॉर्डिंग फिलहाल शिकायतकर्ता के पास मौजूद है। अगर मैं बात करूं तो ASI सरिता सेक्टर बत्तीस तैंतीस में तैनात थी और लगातार विजिलेंस जो इस तरह से आपकी शिकायत पर, यानी कि अगर आपको भी इस तरह से कोई रिश्वत मांगता है या इस तरह की आपके सामने भी जो है एक सिचुएशन खड़ी हो जाती है कि जब आपको किसी भी तरह के किसी ऐसी सिचुएशन में आप फंसे हुए और वहां पर अधिकारी आपसे रिश्वत मांगता है, तो आप भी करनाल विजिलेंस में एक बार जो है इसकी शिकायत जरूर दे सकते हैं, कॉन्टैक्ट जरूर कर सकते हैं। और अगर बात की जाए तो आपका नाम भी बिल्कुल गुप्त रखा जाएगा। इसी के चलते आज सेक्टर बत्तीस तैंतीस में तैनात ASI संगीता को सॉरी सरिता को 4 लाख रुपए की रेड हैंडेड रिश्वत, रेड हैंडेड ब्राइब, यानी कि 4 लाख रुपए रंगे हाथों पकड़े गए हैं। जब शिकायतकर्ता ही सेक्टर बत्तीस तैंतीस में पूरी वो पेमेंट देने के लिए पहुंचे तो उससे पहले उन्होंने जो है विजिलेंस को ये पूरी इस बात की जानकारी दी थी। अब आप ये देखने वाली बात है कि करनाल में अगर कुछ भी काम है, अगर ये भी बड़ा जो है मामला सामने आ रहा है कि आखिर जब जो लड़का पक्ष बताया जा रहा है, यानी कि जिनके ऊपर आरोप है वो जूंडला के हैं और जो लड़की महिला बताई जा रही है वो सौंकड़ा की है, तो थाने में मामला कैसे चला जाता है, सेक्टर बत्तीस तैंतीस में मामला कैसे चला जाता है और वहां पर एक पूरी मोटी भारी रकम मांगी जाती है 10 लाख, उसके बाद 8 लाख में सेटलमेंट होती है। 8 लाख की भी बात की जाए तो फिर 4 लाख पहले मांगे जाते हैं काम होने से और कहा जाता है कि 4 लाख आप बाद में दे दिए दे देना। तब आज जो है जो शिकायत करता है जिनके ऊपर दुष्कर्म के आरोप लगाए गए थे वो 4 लाख रुपए देने जब सेक्टर बत्तीस तैंतीस पहुंचते तभी करनाल विजिलेंस की टीम वहां पर पहुंचती है और ASI सरिता को पकड़ लेती है। जी हाँ, आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कितनी मोटी रकम जरूर मांगी गई थी और कहीं ना कहीं रंगे हाथों पकड़ा गया है। यानी कि हर अधिकारी इसमें लगातार जो इस तरह से मामले सामने आते रहते हैं और कहीं ना कहीं बात की जाए फिर से करनाल से एक बड़ा मामला जरूर सामने आया कि किस तरह एक महिला पुलिस ऑफिसर जो है इतनी मोटी रकम किस तरह से मांगती है। तो आपसे अपील ये रहेगी कि इस वीडियो को शेयर जरूर करें और कमेंट कर अपनी राय भी इस बारे में जरूर बताएं कि आखिर क्या कुछ जो है करनाल में चल रहा है, सीएम सिटी करनाल में चल रहा है, जहां से मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर खुद विधायक हैं। जी हाँ, कहीं ना कहीं यहाँ पर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि आए अभी जो है पिछले कुछ समय पहले ही एक बड़ा मामला सामने आया था जहां निसिंग से पकड़े गए थे अधिकारी। जी हां, एसडीओ जेई। तो आप इस बात का भी अंदाजा लगा सकते हैं कि किस तरह से जो है पूरे करनाल की बात की जाए तो रिश्वत चरम सीमा पर है। और अगर बात की जाए करनाल विजिलेंस की तो कहीं ना कहीं सराहनीय काम जरूर है। करनाल विजिलेंस की टीम पर जो अगर बात की जाए तो जनता का विश्वास भी जरूर बनता नजर आ रहा है, क्योंकि जो भी शिकायत करता है यहाँ पर पहुंचता है उनकी जो है अगर वो शिकायत सही पाई जाती है तो जल्दी से जल्द उस रिश्वतखोर अधिकारी को पकड़ा भी जा रहा है। तो आपसे अपील यही रहेगी कि इस वीडियो को लगातार शेयर जरूर करते रहे। अब देखने वाली बात रहेगी कि इस मामले में क्या कुछ निकल कर आता है, क्योंकि फिलहाल जो पुराने मामले हैं उन्हीं का डिस्क्लोजर नहीं हो पा रहा है। तो अब देखने वाली बात यही है कि इस मामले में जो है ये पूरे पैसे कहाँ तक जाने थे, किस तरह की वो रिकॉर्डिंग जो शिकायतकर्ता के पास है। फिलहाल जो है बातचीत भी जरूर करने का प्रयास करेंगे। जो यहाँ के अधिकारी हैं, सचिन है, इंस्पेक्टर सचिन है विजिलेंस से, उनसे भी बातचीत करेंगे, वो उनके बयान भी जो आपको जरूर सुनवाएंगे। लेकिन ये बड़ी अपडेट यही है कि करनाल से फिर से सेक्टर बत्तीस तैतीस यानी कि एक पुलिस में तैनात महिला अधिकारी, महिला पुलिस ऑफिसर ASI जो जिनका नाम सरिता है और ASI सरिता सेक्टर बत्तीस तैतीस में तैनात है, उनको 4 लाख रुपए की, पूरे 4 लाख रुपए की रिश्वत के साथ पकड़ा गया है। जी हाँ, 8 लाख रुपए लेने थे, अभी 4 लाख रुपए काम होने से पहले मांगे गए थे और 4 लाख रुपए काम होने के बाद। तो कहीं ना कहीं बड़ा मामला जरूर है और आपको पूरा मामला बताया कि क्यों मांगे गए थे। एक पक्ष द्वारा एक दूसरे पक्ष पर जो है ये आरोप लगाया था, दुष्कर्म का आरोप बताया जा रहा है लगाया गया था और उसकी एवज में वो आरोप हटाने की एवज में पूरे पैसे मांगे थे। जबकि बताया जा रहा है जो शिकायत करते हैं, जिन्होंने विजिलेंस में भी शिकायत की और जिनके ऊपर वो आरोप लगे थे वो जूंडला के हैं और जो महिला है वो सौंकड़ा की है और थाने में मामला सेक्टर बत्तीस तैतीस कैसे चला जाता है, फिलहाल ये भी जांच का विषय है। अभी इस मामले में जो भी अपडेट निकल कर आएगी वो आपके साथ लेकर जरूर जुड़ेंगे।